अलो जीन मश्कार आप सबका स्वागत है हमारी इस चानल हार्मोनिम गुरू में तो पीछे हमने कल्ले एक भजन किया था ऐसी लागी लगन मीरा हो गई मगन तो वो उसका स्थाई पाठ हमने करा था आज उसका अंत्रा पाठ सीखने का परियास करेंगे तो मैंने जैसे कि पहले भी बताया था कि यह जो भजन है थाट काफी में ठीक है और बहुत ही सारल भजन है तो चलिए शुरू करते हैं इसका अंत्रा अगर किसी भाई ने इसका स्थाई नहीं किया तो मैं उपर आई बटन में आपको उसका लेंक देदूंगा आप आई बट कि यंत्रे की पहले लाइन है देखें कोई कोई रोके नहीं पाधा माधाधा नहीं धाधा देखें कोई रोके पाधा माधाधा कोई रोके नहीं नहीं धाधा कोई कोई टोके नहीं कोई धानी टोके नहीं सानीधा पापा टोके नहीं सानीधा पापा तो यह आपकी पहले नहीं मैं पूरी बजा के दिखा रहा हूँ कोई रोके नहीं कोई टोके नहीं तो आपको पूरी भजन की नोडिशन वेबसाइट पर मिल जाएगी ठीक है फिर अगले अगले देखते हैं मीरा गोविंद गोपाल गाने लगी दुबार देखें मीरा पाधा मीरा मीरा गोविन्द माधा धा मीरा बनेगा पाधा से मीरा पाधा गोविंद माधा धा मीरा गोविंद गोपाल गोपाल धाधानी गोपाल गाने लगी सानी धापापा गाने लगी सानी धापापा ठीक है फिर अगले तिसी लेगे देखते हैं बैठी संतों के संग सेम बैठी पाधा, बैठी संतों के, संतों के माधाधा बैठी संतों के, पाधा माधाधा संग पय भी धायेगा संग धा रंगी धानी रंगी मोहन के रंग मोघ के रंग रंगी धानी मोहन के रंग सानिध पापा ठीक है मीरा प्रेमी प्रितम यह चौथी लाइन है मीरा पाधा प्रेमी मा धाधा मीरा प्रेमी प्रितम धाधा को मनाने लगी को मनाने लगी धानी सानी धापा यह चार लाइने सिर्फ एक ही स्वरली पीपे बजेंगी प्रेमी प्रितम को मनाने लगी सानी धापा फिर उसके बाद वो ठीक है देखें दुबार देखें मीरा प्रेमी पाधा मा धाधा प्रितम धाधा को मनाने लगी सानी धापा ठीक है तो चलिए अभी इसका अगला पार देखते हैं फिर इसके बाद से हम आके वही स्थाए वेली पहले वो तो गली गली हरी गुन गाने लगी पिर ऐसी लागी लगन मीरा हो गई मगन वो तो गली गली हरी गुन गाने लगी मेरा रानी शेआनी कहाने लगी ऐसी लागी लगन मीरा व्यावेई मगन तो बिलकुल सेम वैसे जैसे इस थाएं पाता ठीक है तो बस ये आपका अंत्रा था इसी परकार आपका ये पूरा भजन हो गया ठीक है और पूरे भजन की notation आपको मेरी website मिल जाएगे आप मेरी website पर जाएगे उसकी notation आपको पूरी वहाँ पर मिल जाएगे ठीक है और कोई भी दिखा तो आप comment कर यहगा बहुत ही subtle भजन है आप notation आपकी help के लिए नोटेशन डाल दिया ठीक है फिर भी कोई दिखत हो तो आप कमेंट करीगा ठीक है बाकि अगर कोई भी दिखत हो तो नोटेशन को देख के बजा लीजिएगा धन्यवाद ठीक है मिलते अगले वीडियो में